सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन। पंजाब कैबिनेट मंत्री ब्रह्म मोहिंद्रा के बेटे मोहित मोहिंद्रा ने बठिंडा लोकसभा सीट से खुद की दावेदारी पेश की। मोहित मोहिंद्रा का मानना है कि वो युवा होने के नाते बठिंडा लोकसभा सीट से सटीक उम्मीदवार हैं। वहीं गुरदासपुर से अमरदीप सिंह चीमा अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं। दोनों नेताओं से MH One News संवाददाता आलोक सांगवान ने खास बातचीत की।
चुनावों के ऐलान के साथ ही टिकट की चाहत रखने वाले नेताओं का जमावड़ा दिल्ली में लगना शुरू हो गया है। कांग्रेस में टिकट की चाहत रखने वाले पंजाब से जो नेता हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं, अमरदीप सिंह चीमा मौजूद हैं। सर, आप कहां से टिकट के लिए क्लेम कर रहे हैं?
हम गुरदासपुर से टिकट के लिए दावेदारी पेश कर रहे हैं।
आपको क्या लगता है, क्योंकि गुरदासपुर में पहले से जो सांसद हैं सुनील जाखड़, वो प्रदेश के अध्यक्ष भी हैं, ऐसे में आपको कैसे ये लगता है कि पार्टी उनको अवॉइड करके आपको टिकट दे? आपका क्लेम का ग्राउंड क्या है?
सबसे पहले तो ये देखिए, पार्टी का बड़प्पन है कि नौजवानों को और एप्लीकेशन मांगी गई है। अगर पार्टी का डिसीजन होता, काडर में कैसे आगे उन्नति होगी? ऐसे ही होगी ना कि आप काडर को इनकरेज करते हो, आप आइए। हमारे माननीय अध्यक्ष हैं और मौजूदा सांसद हैं, लेकिन ये भी देखिए कि वो बड़े कदावर हैं, अपनी उनको सारे पंजाब में ज़रूरत है। अब ये तो पार्टी के डिसीजन पे डिपेंड करेगा उनको कहाँ से लड़ानी है। हम उनके साथ हैं और उनकी सहमति के साथ सब लोगों ने एप्लीकेशन डाले हैं, और जबकि वो खुद प्रधान रहे हैं और सबको इनकरेज किया उन्होंने कि आप अप्लाई करो।
अमरदीप चीमा की तरह मोहित मोहिंद्रा जो कि पार्टी के युवा चेहरे हैं वो भी क्लेम कर रहे हैं। आप कहां से दावेदारी प्रकट कर रहे हैं कि आपको टिकट दिया जाए, कि लोकसभा का टिकट आपको मिलना चाहिए, किस क्षेत्र से?
मैंने बठिंडा पार्लियामेंट हलके से अप्लाई किया है और रिक्वेस्ट की है पार्टी को कि मेरे को कंसिडर किया जाए पार्टी टिकट के लिए।
आपको ही पार्टी आप में आस्था क्यों जमाए, क्यों पार्टी आप पर विश्वास करे, आखिर ऐसी क्या वजह है? आपको क्या लगता है कि आपका ग्राउंड इस वजह से मजबूत है, पार्टी आपको लोकसभा का टिकट दे? वो
ये देखिए, सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा ये पार्टी का फैसला है। मैंने अपनी रिक्वेस्ट दी है पार्टी को और कई एप्लीकेंट्स हैं, एक मैं नहीं हूँ, कई ग्यारह एप्लीकेशंस आई हैं, सब मजबूत दावेदार हैं। तो मेरे को लगता है कि एक यंग चेहरा होने की वजह से वहाँ पे एक यंग वोटर बेस है, उसको मैं अच्छा कनेक्ट कर पाऊँगा और इस वजह से मैंने पिछले डेढ़ साल से मैं यूथ कांग्रेस की जिम्मेवारी वहाँ पे संभाल रहा हूँ और इसलिए इस वजह से मैंने अप्लाई किया। और मेरे को लगता है, अ, अ, मेरे को यकीन है बठिंडा के लोगों पर और भगवान पर कि सीट बिल्कुल मैं पार्टी के लिए जीत कर दूंगा।
क्योंकि वहां पर पार्टी की जो मौजूदा कहीं ना कहीं अकाली दल बीजेपी गठबंधन की जो सांसद हैं वो हरसिमरत कौर बादल हैं, ऐसे में लगता है कि वो एक बड़ी चुनौती नहीं होंगी यदि पार्टी कहीं ना कहीं आप पर विश्वास करती है।
चुनौती तो मैं उनको दे रहा हूँ, चुनौती तो उन पर है मैं हरसिमरत जी और सुखबीर जी दोनों को चुनौती देता हूं और जो ये बात नहीं आ रही है कि वो फिरोजपुर से जाना चाहती हैं, वहां भागना चाहती हैं, मेरी तो उनको अपील है कि प्लीज़ आप बठिंडा से ही लड़िए और दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा।
अमरदीप जी, क्योंकि जो तमाम प्रोसेस चल रहा है उसमें तमाम चीज़ें देखी जाएंगी, ऐसे में क्योंकि जाखड़ साहब अध्यक्ष भी हैं और जाखड़ साहब ने जो काम किए हैं वो उन चीज़ों की अपनी तरफ से जनता को अपील कर सकते हैं। आप सिर्फ युवा के अलावा क्या ये कहेंगे कि यदि आपको पार्टी टिकट दे तो आप उस तरीके से उस इलाके की तस्वीर बदल सकते हैं?
मेरा ये कोई आजकल का फैसला नहीं है। हम जब राजनीति में बाय चॉइस आए हैं, लोगों की समस्याओं को सुलझाने के लिए आए हैं। 92 से मैं युवा कांग्रेस में हूँ और हमारा एक स्पेसिफिक एजेंडा है गुरदासपुर का, और मैं दुनिया के सबसे बड़े युवा संगठन का दो बार वाइस चेयरमैन रह चुका हूँ भारत सरकार में, और हमने बहुत सारा काम किया है गुरदासपुर में युवाओं को साथ जोड़ने के लिए। ये दुनिया का सबसे बड़ा संगठन था और जिला गुरदासपुर में 1600 से ज़्यादा यूथ क्लब हैं, जबकि वहाँ पे 1100 के आसपास पंचायतें हैं और गांव हैं। उन पे एक एक जगह पे हमारी पहुंच है। उसके बाद हमने कृषि क्षेत्र में बहुत सारा काम किया। मैं दुनिया के सबसे बड़े International Council for Agriculture Research, जिसको आईसीआर कहते हैं, ये दुनिया का सबसे बड़ा एग्रीकल्चर सिस्टम है, उसके जीबी पे मैं मेंबर रहा हूँ। हमने उसके थ्रू बहुत सारा काम किया है। नारी शक्तिकरण में बहुत बड़ा काम किया। राजीव गांधी महिला मंडल है वहाँ पे, वो भी मेरे ख्याल में देश का सबसे बड़ा महिला संगठन है, स्वयं सहायता समूह है। और ये जो आज प्रधानमंत्री जी प्राइम मिनिस्टर जनधन योजना की बात कर रहे हैं, ये हमारी लिखी हुई है। हमने इसको गुरदासपुर में पायलट प्रोजेक्ट में रन किया। यह हमारा 20 साल का, मेरा अपना परिवार का नहीं, पीढ़ी दर पीढ़ी का नहीं, मेरा अपना 20 साल का वहाँ का कार्यक्षेत्र रहा है, हमारी कर्मभूमि रही है। उसके बेस पे हम ये अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं और पार्टी का बड़प्पन है जिन्होंने हमको मौका दिया।
मोहित जी, एक बार फिर से आपके पास आना चाहूँगा, क्योंकि आपके परिवार में आपके पिताजी मंत्री हैं, ऐसे में पार्टी ये भी सोच रही है कि पहले से जहां पर कोई मंत्री है या विधायक है उस परिवार में टिकट ना दिया जाए। आपको क्या लगता है कि उस फार्मूले को क्यों नहीं अवॉइड करके आपको टिकट मिलनी चाहिए? पार्टी क्यों आपको उस मामले में छूट दे?
नहीं, ये पार्टी का फैसला, अगर पार्टी कोई क्राइटेरिया सेट करेगी हमें उसका पालन करना है, करेंगे, करते आ रहे हैं। मेरे फादर 40-50 साल से कांग्रेस पार्टी के संगठन में बहुत नज़दीकी से काम कर रहे हैं और मेरा भी यही लक्ष्य है कि मैं भी पार्टी ऑर्गेनाइजेशन में, संगठन में काम करूं, जो मैं छोटी उम्र से करना मैंने स्टार्ट भी कर दिया और जो क्राइटेरिया पार्टी सेट करेगी हम उसी में रहेंगे।
अमरदीप जी, आपको यदि टिकट नहीं पार्टी देती है, जाखड़ साहब पे फिर विश्वास जमाती है, तो क्या मलाल रहेगा, क्या किसी तरह का विरोध रहेगा?
विरोध की तो कोई बात ही नहीं है।
मलाल मेरे को लगता होगा नहीं। सो ये बहुत बड़ी पार्टी है, यहीं से युवा निकलते आए हैं। सो इसलिए और जिसको भी पार्टी टिकट देगी हम उसके साथ हैं, रहे हैं, आज तक यही काम करते रहे हैं। क्योंकि ये तो कोई है नहीं कि कल पार्टी नई में ज्वाइन की है तो पता हो, हम तो हमारा डीएनए में कांग्रेस है, सो इसमें कोई दोष विचार नहीं है और बड़ी शान से जीत के आएंगे वहाँ से।
क्या आप लोगों ने अपनी भावनाएं आला हाईकमान के सामने रखी हैं कि युवाओं को आगे लाएं? क्या वो क्लेम आप लोगों ने अभी तक किया है या करने जा रहे हैं?
ये क्लेम हमने आज से नहीं रखा, बहुत लंबे समय से रखा और पार्टी हाईकमांड के उत्साह के कारण ही हम लोग आगे आए हैं और उन्हीं कारण हमने अपना रखा है कि हम ये हमारी मंशा है और ये लोगों का विश्वास है। ये पार्टी का जो युवाओं को आगे लाने का जो एक कार्यक्रम चल रहा है, हम उसी तहत आगे आए हैं। नहीं तो मेरे जैसे और 126 करोड़ लोग बैठे थे तो मेरे को क्यों चुना जाता दुनिया की सबसे बड़ी युवा संस्था को हेड करने के लिए।
धन्यवाद सर। तो ये थे अमरदीप सिंह चीमा और मोहित मोहिंद्रा, जिनका साफ तौर पर कहना है कि कहीं ना कहीं जो दावेदारी है वो अपनी तरफ से प्रकट की जाएगी गुरदासपुर से और भटिंडा से। पार्टी को ये निर्णय लेना है कि आखिर किस पर वो आस्था जाहिर करे, किसको वो टिकट दे, मगर अपनी तरफ से युवा होने के नाते वो इस बात का क्लेम करेंगे कि पार्टी उनको टिकट दे। कैमरामैन आदित्य पांडे के साथ आलोक सांगवान, MH One News, दिल्ली।